आप स्पोर्ट्समैन यानी कि एथलीट हैं तो एक चीज़ आपको समझना होगा, आप नॉर्मल नहीं हैं। आप नॉर्मल लोगों की तरह कुछ भी नहीं खा सकते, क्योंकि मार्केट में देख रहे हैं ना बहुत चीज़ें पड़ी हुई हैं, वो आप कुछ भी की कैटेगरी में डाल सकते हैं। क्योंकि ये मेरे माइंड में इसलिए आया कि इस पर एक वीडियो बना दिया जाए, क्योंकि आपके काफ़ी क्वेश्चंस आ रहे थे कि सर डाइट के बारे में भी वीडियो बनाइए, हमको डाइट में क्या खाना चाहिए एज ए एथलीट, क्योंकि मुझे प्रोटीन की भी ज़रूरत पड़ेगी और बाकी सप्लीमेंट्स की भी ज़रूरत पड़ेगा, क्योंकि मैं एनर्जी देता हूँ ग्राउंड पे या फिटनेस पे, तो मेरी उतनी प्रॉपर डाइट होनी चाहिए। तो मैं बाहर से जो प्रोटीन पाउडर्स मिल रहे हैं उनका यूज़ करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, या किस तरीके से यूज़ करना चाहिए। देखिए, ऐसा मैं नहीं कहूँगा कि मार्केट में सारे प्रोटीन पाउडर्स या जो भी मिल रहे हैं सप्लीमेंट्स वो फर्जी हैं या फेक हैं, नहीं, ऐसा नहीं है। लेकिन आपको देखना होगा ना, आपको समझना होगा। पहली चीज़ आप ब्रांड देखें, और ब्रांड देखें, इंग्रेडिएंट आप चेक करें कि क्या क्या उसमें इंग्रेडिएंट मिलाया गया है। और ये एक चीज़ आपको चेक करना जरूरी है, क्योंकि एक छोटा सा इंसिडेंट मैं शेयर कर रहा हूँ कि एथलीट को कुछ भी कंज्यूम करने से पहले ध्यान देना चाहिए। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि पृथ्वी शॉ जानते हैं 10 महीने के लिए बैन हुए थे, उनकी क्या गलती, एक कफ सिरप पी लिए थे, उसमें कुछ ऐसा इंग्रेडिएंट मिला था जो अलाउ नहीं है एथलीट को कंज्यूम करना। ऐसे बहुत से इस पास्ट में आपको एग्जाम्पल मिल जाएंगे, उनको नहीं पता थी कि वो क्या कंज्यूम कर रहे हैं। तो आप एथलीट हो तो इस बात का आपको ध्यान देना है क्या कंज्यूम कर रहे हो आप, आपके बॉडी के अंदर क्या जा रहा है, क्या उसकी जरूरत है आपकी बॉडी को। और इजी तरीका है, जैसे क्या है, आप किसी डाइटिशियन से मिलकर इजी तरीका है, आप बनवा सकते हो अपना डाइट चार्ट। स्पोर्ट्स पर्सन हो आप ना, इंटरनेट पे वीडियोस देखकर आप अपना डाइट चार्ट ना प्लीज मत बनाइएगा, वो आपकी बॉडी को हार्म कर सकती है। और अच्छी कंपनी का protein powder लीजिए। अगर कोई आपको कह रहा है कि मतलब बड़े सस्ते में protein powder मिल रहा है, तो आप उससे पूछिए ना कि अरे इतने सस्ते में कैसे पॉसिबल है। कंपनी तो प्रॉफिट कमाने के लिए बैठी है ना, वो प्रॉफिट कमाने के लिए बैठी है। अगर वो आपको सस्ते में दे रही है तो कैसे दे रही है? क्या वो फेक, वो 100% फेक है? क्योंकि आपको भी पता है सिंपल वे, आप देसी तरीके से protein powder बना सकते हैं, लेकिन आप देसी वाला मत यूज कीजिए। आप नहीं बना सकते तो आप मार्केट से अच्छे ब्रांड्स है ना, मैं किसी ब्रांड का नाम नहीं लेना चाहता इसमें, लेकिन अच्छे ब्रांड्स के भी प्रोटीन पाउडर अवेलेबल हैं। और प्लीज प्लीज एस्टेरॉइड का यूज कम करें। देखिए एक चीज आप ये समझिए कि आपकी स्पोर्ट्समैन यानी एथलीट की बॉडी है, ठीक है, आपका वो जो जिम जाने वाले आप protein powder ले रहे हैं, आप देख रहे हैं बॉडी बना रहे हैं, उनकी बॉडी और आपकी बॉडी में बहुत से डिफरेंसेस हैं।
क्योंकि उनकी बॉडी सिर्फ दिखाने के लिए है, ठीक है ना, अंदर से बाकी चीजें खोखली है। जो अधिकतर एस्टेरॉइड का यूज करते हैं बॉडी बनाने के लिए, अलग अलग चीजें यूज करते हैं, क्योंकि आप जो बॉडी बनाते हो ना, आप जो बॉडी पे वर्क करते हो वो ग्राउंड पे देते हो, ठीक है। तो इस बात का आपको ध्यान देना है कि क्या आप कंज्यूम कर रहे हैं, ठीक है। इस बात का आप ध्यान दें कि जब भी आप मार्केट से कुछ खरीदने जाएं और protein powder खरीदने जाएं तो दो चीज तो जरूर ध्यान दें। मैं protein powder पे इसलिए बात कर रहा हूं क्योंकि सबसे ज्यादा प्लेयर्स इस समय protein powder का पूछ रहे हैं कि कौन सा protein powder उनको यूज करना चाहिए। ब्रांड देखें कौन सा ब्रांड है, क्या इंग्रेडिएंट है उसका, प्राइस जरूर देखें और ये चेक करें अगर सस्ते में मिल रहा है तो क्यों मिल रहा है। आपको जरूर पूछें जो आपको सजेस्ट कर रहा है इतने सस्ते में कैसे पॉसिबल है, क्योंकि कंपनी को प्रॉफिट भी रखना है अपने साथ, बाकी चीज उसमें ऐड करेगा ही जो जो उसमें ऐड करना है। इंग्रेडिएंट जरूर चेक करें और अच्छा protein powder लें। जो ब्रांडेड प्रोटीन पाउडर्स हैं मार्केट में वो भी हैं, इजिली मिल जा रहे हैं, और कितना यूज करना है ये आपको पता होनी चाहिए। जैसे आपको पता है ना जितना आपका वेट होता है उसी के हिसाब से अगर आपका वेट 60 किलो है तो 60 ग्राम प्रोटीन की आपको रिक्वायरमेंट है। ज़्यादा ना होने पाए इस बात का आपको ध्यान देना है कि आपकी डाइट में ज़्यादा प्रोटीन ना होने पाए तो वो बैकफायर कर जाएगा आपकी बॉडी को। तो आप एज ए एथलीट आपको इस बात का जरूर ध्यान देना है कि आप क्या खा रहे हो। बाकी तो वीडियोस हम लाते ही रहेंगे, डाइट चार्ट पे भी जल्दी वीडियो लाएंगे क्योंकि मेरा वो टॉपिक नहीं था अभी, अभी हमारा जो टॉपिक था उसी टॉपिक पे हम चल रहे थे। लेकिन अब एज ए एथलीट आपको डाइट चार्ट पे भी वीडियो जल्दी हम लाएंगे। और प्लीज़ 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 मार्केट से कुछ भी ना खाइए।